हालो फ्रेंट्स नमस्ते आज हम एक नेडीस बनाएंगे आज हम बनाएंगे पाव भाजी उसके लिए मेने लिए है थोड़े से आलू, फुल गोबी, ग्रीन मटर, कैपसिकम, प्याज, अद्रक लेसुन, टमाटर, गाजर, एब्रेस्ट का पाव भाजी मसाला, थोड़े से र निफाइंड ओयल, नमक, हल्दी पावडर, लाल मिर्च पावडर और एक पकेट पाव, पहले हम ग्यास अन करके एक प्रेसर गुकर बिठाया है, उसमें हम सारे सबजी को थोड़ा उबाल लेंगे, प्रेसर गुकर में हम आड करेंगे आलू, गाज़त, फुल गोबी, और ग्रीन मटर, इन सब को हमें थोड़े से पानी और नमक और हल्दी के साथ उबाल लेना है, अब हम इसमें आड करेंगे थोड़ी सी हल्दी पावडर, और थोड़ा सा नमक, इन सब को हमें अच्छे से उबाल लेना है, दो सीटी आगे है, अब हम प्रेसर गूकर का बंद हो जाने देंगे, और इसको थंड़ा हो जाने देंगे, कढ़ाई गरम हो गई है, अब हम इसमें आड करेंगे रिफाइंड ओएल, इसमें हम आड करेंगे एक टुकडा बटर का, अब हम आड करेंगे प्याज, इसको मैंने बारी काट लिया था, जैसे फ्राइ कर लेंगे, जब तक प्याज भून रहा है, तब तक हम अड्रक लेसून का पेस्ट बना लेते हैं, प्याज अच्छे से भून गए हैं, अब हम इसमें अड्रक लेसून और हरी मिर्च का पेस्ट आड करेंगे, इसको भी थोड़ा भूल लेंगे, अब इसमें आड्ड करेंगे, थोड़े से कसे हुए टमाटर, इनको भी अच्छे से मिला लेंगे, अब हम आड्ड करेंगे क्याप्सिकम, इसको अच्छे से फ्राय कर लेंगे मसाले में, क्याप्सिकम सोट हो गए हैं, अब हम इसमें आड करेंगे, थोड़े से लाल मिर्च पाउडर, दो टेबुल स्पून के करीब, और थोड़ा से हल्दी पाउडर, और पाउभाची मसाला, थोड़े से नमत, इन सब को अच्छे से मिला लेंगे, मसाला फुन गया है, कोकर में हमने सब जो सबजी रखी थी, उबाल के उसको पोटा टमेंटर के मदद से, हम इसको इसे मियाज कर लेंगे, अच्छे से मैंने मियाज कर लिया है, अब हम इसको ग्रेवी में आड करेंगे, इसको अच्छे से मिला लेना है, इसमें हम आड करेंगे थोड़ा सा पानी, हाई फ्लेम में इसको हम थोड़ी दर के लिए पका लेंगे, देखिए, भाजी हमारी रेड़ी है, अब हम इसमें आड करेंगे थोड़े से बटर, बटर में कंजूसी मत किजिएगा, क्यूंकि पाव भजी में बहुत ज्यादा ही बटर डलता है, इसको मिला लेंगे अच्छे से, डालेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते, बन गई है हमारी भाजी, अब हम इसको बंद कर लेते हैं, अब हम पाव बनाएंगे, इसके लिए मैंने एक नॉन स्टिक तावा लिया है, इसको गरम कर लिया है, अब हम इसमें आड करेंगे थोड़ा से बटर, बनाने के लिए हम इस बटर में थोड़ी से लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी से ग्रेवी आड करेंगे इसके उपर थोड़ा सा पाव भजी मसारा डालेंगे मिला लेंगे अच्छे से और डालेंगे थोड़ा सा बटर ग्रेवी को निकाल लेंगे थोड़ा सा बटर टाल कर पाव को हम सिख लेंगे पाव को मैंने कट कर लिया है इसको एसे थोड़ा सा दबा देंगे पाव सिख गये हैं, अब हम इसको निकाल लेते हूं देखिए, बन कर तया है हमारी पाव भजी एसे ही सुंदर सुंदर रेसिपी के लिए प्लीज प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें हरे क्रिशना चैनल को, थांक यू